नमस्कार दोस्तों स्वागेद आपके चैनल पर दोस्तों NICL AO Administrative Officer का 2021 का जो preliminary exam है वो 16 अक्टूबर को कंड़क कराया गया है यह exam मैंने भी दिया था second ship में मेरा exam था तो इस वीडियो में हम देखेंगे expected cutoff क्या हो सकता है इस examination का उसका preliminary result कब आएगा और main examination कब होगा और जी हा last year paper versus this year paper तो दोस्तों last year 2019 का paper था जो January में हुआ था 3 January के लगबग वो भी तब हमारा selection हो गया था इसलिए तब एक तरिक को एक February 2019 को हमारा assistant को जोईनिंग था और AO का जो preliminary exam था 30 January या 31 January को कुछ तो भी था so last year paper paper के comparatively this year का paper कैसा था यह हम यहाँ पे देखेंगे so 2019 का जो paper था वो slightly easier था थोड़ा बहुत easy था जिसमें attempts इस साल से 10-15 attempts आप जादा कर सकते थे 2021 के paper में जो मुझे देखने को मिला है वो यह मिलाएगी क्योंकि Calculative और जो कुछ भी D.I.S. थी थी थोड़े बहुत Calculative थी उसमें inequalities पुछीगे reasoning में वो भी Calculative थी और पार्ट्स जो भी था पजल वगेरा वो भी Calculative लेवल पर पुछा गया था इसलिए मेरे खायल से last year 2019 का पेपर था जो मैंने दिया था तभी मैंने मुझे शायद 75 marks थे और 75.25 जो OBCC cut-off था थो 0.25 से नहीं हुआ था last time लेकिन इस बार का जो preliminary exam है definitely last year के paper से tough था क्योंक second ship के review के बारे में बताएंगे तो second ship में क्या किया आगा था सबसे पहले English का सवाल आया था इंग्लिश में एक अच्छा लेवल का पैसे आया था RC जो 10 mark था और वो बहुत easy था इस ट्रेट फ़र RC था उसमें ज्यादा कुछ दिमाक लगाने के ज़रूरत नहीं कि थीम जी थी वो उसबे के स्थान का oil gas production के basis पे थी वो एक ही reading में आपको समझ में आते थी और within 4 minutes में आप पैसेज स्वाल कर सकते थे इतना अच्छा पैसेज था easy था उसके बाद थोड़ मैं easy ही कहूंगा easy और थोड़ा बहुत moderate तक मतलब आप अच्छे attempt 24-25 तक अच्छे attempt कर सकते थे 100% accuracy के सब्सक्राइब 24-25 attempt कर सकते थे क्योंकि logically भी वहाँ पे elimination method से जाते हो कोई सवाल में आभी आप अटकते हो तो आपको वहाँ पे hint मिल सकते थी और आप solve कर सकते थे easily दोस्तों reasoning में मैं बातना चाहूंगा कर दोस्तों reasoning में जो puzzle था वो circular puzzle जो एक पुचा गया था उसमें circular puzzle 8% का था लेकिन ऐसा बोला गया कि जो 4 बरसन से वो outward direction में बैठे और 4% inward direction में बैठे तो इसलिए वो puzzle slightly tough हो गया उसके बाद एक जो hierarchy थी जो administration में hierarchy होती है सब स्टाफ स assistant manager higher level तक उसके basis पे एक puzzle था लेकिन उसमें जो combinations पूचे गया तो 3 या 4 लेवल पे combinations थे वो इसलिए वो puzzle थोड़ा tough बन रहा था blood relation में भी simple सा puzzle लग रहा था लेकिन सवत उसमें तीन सवाल पुचे गया तो slightly slightly trickier था क्योंकि उसमें directly 2-3 sentence में नहीं दिया था exactly क्या combination है तो उसके बाद दोस्तों और भी puzzles पूची गई थी वो जो puzzles थी वो थोड़ी easy थी और जो direction distance का था वो भी easy था तो reasoning का जो section था दोस्तो उसमें सबसे difficulty लेओ तो आपको ये face करने को मिलेगे time consuming वो है inequality inequality में थोड़ा time consuming था वहाँ पर जो statements दे थे वो लगबग 3-3-4-4 3-3 statements नहीं 3-3 options थे मतलब u is greater than less than or equal to v, v is less than or equal to g, comma again एक उसके बाद और comma 3-3 statements थे उसके बाद आपको conclusions दिया थे, वो conclusions आपको सिर्फ verify करने थ तो slightly वो trickier नहीं था लेकिन time consuming था तो उसमें आपका time थोड़ा बहुत लग सकता था आपको थोड़ा बहुत आपको आपको वहाँ पर time जा सकता था तो दोस्तों वहाँ पर reasoning की बात करें तो थोड़ा slightly मैं कहोंगा कि last year से definitely reasoning का जो section है वो थोड़ा tough आया था last time 30 तक exactly problem यह हुआ था कि starting जो हुई थी वो wrong number series से हुई पास सवाल जो wrong number series से थे पाच चार सवाल शायद पुछे गए थे वो exactly याद नहीं है wrong number series खे थे और slightly उसमें से 2 तो easy थे लेकिन 2-3 जो थे वो tricky थे और definitely time consuming थे उसके बाद जो DI था दोस्तों वो calculated था calculated मतलब आपको जो calculations थे वो directly नहीं आ रहे थे मतलब जो figure दी थी 1540 फिर उसके 40% male उसके 30% female तो ऐसे calculate करना था 1540 का 40% 30% निकालने में थोड़ा सा time लगता है as comparatively 15 से आप जितना calculate कर सकते easily उतना 540 का नहीं कर सकते थोड़ा बर 2-3 सेकन आपके definitely जाता लगए कि तो ऐसे जो one word के जो example से दोस्तों वो भी थोड़े बहुत normal trick थे at least आपको एक या देड़े मेनीट लग सकता था आपको हर example arithmetic का solve करने के लिए तो दोस्तों जो overall difficulty level था second ship का वो में कहूंगा कि वो moderate था except English English में थोड़ा बहुत आपके sentence होता है आपको अंसर मिलता है लेकिन reasoning और math में आपको sure short answers आते है तभी आप tick कर पाते और दरोज आप tick नहीं कर पाते वहाँ पर logical guesses आप नहीं लगा पाते सो उसके basis पर यहीं बात करें तो जो second ship कर रही हूँ था और मेरे खायल से जो मेने भी exam दिया था मुझे लगा as compared to 2019 वो moderate था not totally moderate बट लेगिन moderate के तिरब lean था अब दुस्तों बात आती है good attempt दूस्तों good attempt ऐसी कोई concept मेरे खायल से नहीं होती क्योंकि good attempt हर बंदे के capabilities पर हर बंदे के practice पर हर बंदे के strong points और weak points पर depend करता है हर shift wise depend करता है तो आप good attempts यही कहेगा जो website वालों नहीं करी बताया हो कि यह paper average सा समझ मान लोगे उपल दरी इंग्लिश में 22 करने चाहिए किसी बंदे ने 60 किया है तो वो good attempts यह हो सकते है तो उनके हिसाब से 66 good attempts है तो good attempts जो depend करता है दोस्तों आपके category cut off and all जो कुछ भी है जो कुछ भी आपके strong points इविक पाँट है उस पर depend करता है तो good points आप अपने हिसाब से अपने हिसाब से उसको लेके चलिएगा उसके बाद normalization डिफिनिटली important role play करता है लेकिन दोस्तों मेरे खाल से normalization की बात में यहाँ पे करता हूँ यह आपने first shift, second shift, third shift यह four shift जो कुछ भी है उसमें आपके मान के चलते है कि यह दोनों shift tough थी यह आपके minus 10 attempt कम हुए इन दोनों shift के अलावा दोस्तों आपको मिल के कितने marks मिलेंगे पांच marks मिलेंगे लेकिन पांच marks तो आप लैक कर रहे हैं तो normalization अगेरा इससे ज़्यादा फरक नहीं पड़ता है फरक तो तभी पड़ता है जब आप इसी tough shift में आ जाते है और ज्यादा होती ही तो आपको normalization के marks ज्यादा मिलते हैं थोड़ा बहुत इधर उदर 19-20 रहा तो definitely आपको ज्यादा marks नहीं मिलेंगे आपके attempts कम हुए तो उससे आप accept कीजाएगा कीजाएगा कि merit मुझे attempts कम हुए इसका मतलब आप खुदको अइसा मत बते कि में tough shift में आया था इसलिए मेरे attempt कम हुए ऐसा नहीं होता है तो आपको normalization के marks मिल जाएंगे उससे आपको ढरने की ज़रूरत लेकिन normalization भी इतने हद तक नहीं होता कि आपके डिरिकली 10 marks बढ़ जाए तो वह थोड़ी बहुत नाजन से भी हो जाती कभी कभी क्योंकि जो tough shift में आता है तो बंदा थोड़े उनकी chances थोड़े कम भी हो जाते है तो दोस्तो इस बारे में तो हम वह तो बात ना करें वही बेतर क्योंकि यह तो हर साल से चलता आया हुआ discussion होता है दोस्तों हम यह expect करेंगे 31st October के around आपका preliminary examination का result आ जाएगा और expected date of main examination जो होगा दोस्ता आपका 20 या 21 November definitely हो सकता है क्योंकि जो examination conduct कराती है NSL वो सिर्फ within one month में conduct कराती है लेकिन हम यह expect कर सकते है कि 31st October तक यह result लता है तो 14th आपका Sunday है तो उसके chances कम है तो हम यही मान के चलते हैं कि आप कि जो examination हो सकता है में examination वो 20 या 21 को होगा अब दोस्तों बात इते expected cutoff दोस्तों expected cutoff यह base होता है जो exam यह हम प्रेडिक कर पाते cutoff एप exam मैंने दिया था इसलिए मैं इसका cutoff exactly predict कर पा रहा हूँ क्योंकि यह exam का level मुझे पता है मैंने दिया था मैंने realize किया है बंदों का कितना attempt क्या हुआ है पढ़ा है उनसे पूछा है तो उसके basis पे cutoff होता है definitely दोस्तों आपको इस बार cutoff में थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिलेगी फिर लास्ट टाम ओपन इंजनल को तो था वो 80 था इस बार में मानके चलता हो 72 तो chances बहुत कम होगे 74 की chance से ज्यादा है 74 त आपको 65 SC का 65-67 के भीतर लगबक mostly 67 की तरब जुका हुआ नजर आएगा और ST का cutoff आपको 63 तब जुका हुआ नजर आएगा दोस्तों cutoff जो है आपको बोलेंगे बहुत सरे बंदे या पे बोलेंगे कि इननाई ST का cutoff और open cutoff में 20-25 मार्गा difference होता है दोस्तों अब यह जो है दिरे दिरे बदलती जा रहे है competition का level change होते जा रहा है ST category में भी आपको competition अच्छे level को देखने को मिलेगा कि उन बंदों का यह जो सोचना है वो उन्होंने अपने मन से यह खायाल निकाल देना चाहिए कि cutoffs अब कम लगेंगे देफिनेटली दोस्तों वेकंस भी दिन वे दिन कम होती जा रही है और कॉटावस भी competition के basis पे दिन वे दिन बढ़ते जा रहे है अब दोस्तों मैं यही कहूंगा कि आप यही सोचते है कि आपका आपका जो attempt है 80-80 है उसमें accuracy 100% 95% है तो देफिनेटली आप यहां के preliminary exam crack कर सक दोस्तों जो बंदे यहां पर preliminary exam का वेट करेंगे और रगलने के बाद पढ़ा ही start करेंगे तो उनको लगबग सी पंदरा दियम ही GA के लिए मिलेंगे तो मैं यही बोलूँगा आपको कि आप अभी से GA की practice GA का जो reading है general awareness का last six month का जून से या जून-जुले से आप पढ़ना कभी वेस्ट नहीं जाएगा तो दोस्तों आप अभी से पढ़ाई start कर देगा GA का at least two hours या three hours daily आप पढ़ना start कर देगा तो बेस्ट लग आपको preliminary exam के result के लिए और thank you for watching this, have a nice day, have a lovely day and have a bright future ahead, good bye